गाइस, जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा कि श्रेक स्कूल और न्यू शेंगफेंग स्कूल के बीच फाइट चल रही थी और श्रेक स्कूल ने seven in one fusion formation बनाई थी और सारी पावर तांग शैंग को ट्रांसफर कर दी थी, जिसके बाद तांग शैंग ने उस पावर के साथ अपनी हैमर मार्शल सोल का यूज किया और फिर जियाओ फैंग पर अटैक किया। जियाओ फैंग बहुत शक्तिशाली योद्धा था, लेकिन तांग शैंग के इस वार से वो नहीं बच पाता और फिर काफी स्ट्रगल करने के बाद वो फाइनली हार जाता है। तांग शैंग की इस पावर को देखकर सब शॉक होते हैं, लेकिन ग्रैंड मास्टर कुछ उदास नजर आते हैं और ऐसा क्यों है वो आगे बताएंगे। अब श्रेक स्कूल जीत जाता है और ग्रैंड मास्टर तांग शैंग के पास आकर उसके इस टूल सोल फॉर्म की तारीफ करते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर ग्रैंड मास्टर को एक दुख था और वो तांग शैंग को बताते हैं कि तुमने आज टूल सोल फॉर्म का यूज कर लिया, तुम्हें आज इसका यूज नहीं करना चाहिए था। अगर मुझे पता होता कि तुम्हारे पास टूल सोल फॉर्म की पावर है तो मैं तुम्हें उसे यूज नहीं करने देता, क्योंकि अगर तुम अपनी इस टूल सोल फॉर्म का यूज मार्शल सोल हॉल पर करते तो तुम्हारे जीतने के चांस 70% हो जाते। लेकिन अब मार्शल सोल हॉल ने तुम्हारे इस टूल सोल को देख लिया है, जिस वजह से वो आज रात ही इसका कोई ना कोई तोड़ सोच ही लेंगे। वहीं दूसरी तरफ हम बीबी डोंग को देखते हैं जो अपने वॉरियर्स को एडवाइस दे रही थी और उसने अब तांग शैंग की टूल सोल को तोड़ने का एक प्लान बनाया होता है। अब वॉरियर्स का मास्टर वहां आता है और वो अपने वॉरियर्स को इंस्पायर करता है, लेकिन फिर वो धमकी भी देता है और कहता है कि अगर तुम कल का मैच हारे तो मैं तुम्हें 3 साल के लिए डिसओरिएंटिंग ग्रैंड कैनियन में भेज दूंगा। इस जगह पर बहुत खतरनाक जानवर रहते हैं और सिर्फ घोस्ट ही यहाँ जिंदा रह पाते हैं। वहीं अब ग्रैंड मास्टर को ये अनुमान हो चुका था कि मार्शल सोल हॉल ने अब तक तो तांग शैंग की टूल सोल पार के खिलाफ कोई ना कोई तरीका तो सोच ही लिया होगा, और अब अगर तांग शैंग ने कल के मैच में अपने इस टूल सोल का यूज किया तो तांग शैंग या तो मर जाएगा या फिर पागल हो जाएगा। वहीं दूसरी तरफ बीबी डोंग के पास उसके दो सोल लैंड मास्टर आते हैं और वो ये पूछ रहे होते हैं हम मैच से पहले ही तांग शैंग को मार क्यों नहीं देते, जिस पर बीबी डोंग कहती है कि वो अभी मार्शल सोल सिटी के अंदर है और अगर वो यहाँ पर मारा जाता है तो मार्शल सोल हॉल की बदनामी होगी और लोग कहेंगे कि मार्शल सोल हॉल अपने बुलाए हुए पार्टिसिपेंट्स को किलर्स से बचा नहीं पाया, जिस वजह से मार्शल सोल हॉल की ही बदनामी होगी। बीबी डोंग हालांकि ग्रैंड मास्टर के प्रति अफेक्शन रखती है और इस वजह से वो ग्रैंड मास्टर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगी, लेकिन वो श्रेक स्कूल के बच्चों को खासकर तांग शैंग को मारना चाहती है। अब अगले दिन फिर सब बच्चे रिंग के अंदर जाने लगते हैं क्योंकि अब उनका ये आखिरी मैच होने वाला है।
शेंगफेंग स्कूल के साथ साथ पॉइजन मास्टर भी तांग शैंग की खैरियत की चिंता करते हैं और मार्शल सोल भी तांग शैंग को देखता है क्योंकि उनके लिए बाकी सब प्लेयर्स तो नॉर्मल थे, लेकिन तांग शैंग ही एक था जिससे उनको खतरा हो सकता था। अब दीन सभी बच्चों को मोटिवेट करता है और कहता है कि हर बार मैं यही चाहता था कि श्रेक स्कूल जीते और तुमने हर बार श्रेक स्कूल को जिताया है, लेकिन इस बार मैं नहीं कहता कि तुम जीतो या हारो, मैं बस इतना चाहता हूँ कि तुम सब सेफ रहो। और फिर ये कहकर वो उनको रिंग में जाने को कहता है और अब सब बच्चे रिंग के अंदर जाते हैं। अब बारी-बारी से सभी का इंट्रो कराया जाता है, जिसमें अब हमें मार्शल सोल हॉल के वॉरियर की शक्तियों के बारे में पता चलता है। उनमें एक आदमी है जिसका नाम जी यू है और उसकी मार्शल सोल मून ब्लेड है। ये बहुत क्रूअल है और ये सामने वाले को बेहोश कर डालता है। दूसरी वॉरियर का नाम हुलीना है और उसकी मार्शल सोल डेविल फॉक्स है। ये लड़की उड़ भी सकती है और इसके पास जीवू की तरह चार्म पावर है, यानी ये सामने वाले को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके उसे डिस्ट्रैक्ट कर सकती है। अब ऐसे ही और भी वॉरियर्स के बारे में डिटेल डिस्क्रिप्शन दी जाती है और उनकी शक्तियों के बारे में हमें मैच के अंदर पता चलेगा। अब उनके बीच फाइट शुरू होती है, जिसमें मार्शल सोल हॉल पहले की तरह ही आसपास धुआं फैलाने की कोशिश करती है, लेकिन हम फिर तांग शांग को देखते हैं जिसने अपने सभी टीम मेंबर्स को इस चाल से बचने की ट्रिक कल रात को ही बता दी थी। और अब तांग शांग की ही ट्रिक का यूज करके किसी को उनके इस दाव से कोई फर्क नहीं पड़ता। अब डेविल फॉक्स उन पर अपने चार्म से अटैक करती है और तभी फिर जीवू भी अपने चार्म को छोड़ देती है, जिस वजह से चार्म चार्म को काट देता है। लेकिन क्योंकि जीवू की रैंक उससे कम थी, इसलिए वो इसमें घायल भी हो जाती है। अब फिर रियल फाइट शुरू होती है, जिसमें सब अपनी अपनी मार्शल सोल बाहर निकाल लेते हैं और अब डेविल फॉक्स और मून ब्लेड अपनी मार्शल सोल को आपस में फ्यूज कर लेते हैं और फिर एक साथ अटैक करने का डिसाइड करते हैं। बाहर बैठे किसी भी ऑडियंस को अंदर नहीं दिख रहा था क्योंकि मार्शल सोल ने रेड मिस्ट फैला रखी थी। यहाँ तक कि पॉइजन मास्टर भी उनको नहीं देख पा रहे थे। अब श्रेक स्कूल के सारे वॉरियर्स घबराने लगते हैं और ग्रैंड मास्टर और बाकी सब भी सोचने लगते हैं कि अब ये बच्चे क्या करेंगे। अब ओपोनेंट टीम फिर श्रेक स्कूल की तरफ बढ़ने लगती है। सब बच्चों को अब दिखना भी बंद हो जाता है और इनके सेंसेस काम करने बंद हो जाते हैं। तांग शैंग को भी सेम प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा था और अब वो अपनी पर्पल डेमन आई से इसका पता लगाता है। उसे पता चलता है कि इन्होंने जेनी मेस्मराइज का यूज किया है। ये जो रेड मिस्ट है ये हेल्यूसिनेशन क्रिएट कर रही है। इसी रेड मिस्ट का यूज करके इन्होंने इंपीरियल स्कूल को हराया था। अब फिर ओपोनेंट टीम अपने ब्लेड्स फेंक कर श्रेक स्कूल को मारने की कोशिश करती है, लेकिन Tang Shang purple demon eye की वजह से समझ जाता है कि उन्होंने ब्लेड्स फेंके हैं, जिस वजह से वो अपने सभी दोस्तों को बचा लेता है। अब फिर सभी बच्चे आसमान में उछलकर रेड मिस्ट से बाहर आ जाते हैं और ये देखकर मार्शल सोल हॉल बहुत शौक होती है, क्योंकि ऐसा करना नामुमकिन था, क्योंकि रेड मिस्ट असल में एक दलदल की तरह है।
असल में तैंग शैंग को पता था कि ये होने वाला है, इस वजह से उसने सभी को फ्लाइंग सॉसेज खिला दिए थे और सब बच्चे उड़कर बाहर आ गए थे। अब तैंग शैंग को छोड़कर सभी बच्चे बाहर थे और तैंग शैंग अंदर इसलिए था क्योंकि वो पर्पल डेमन आई का यूज करके उनसे लड़ सकता था। अब सब लोग तैंग शैंग के लिए डरने लगते हैं क्योंकि जिससे वो फाइट करने जा रहा था उसकी रैंक बहुत ज्यादा थी। लेकिन अब तैंग शैंग अपनी सोल बोन बाहर निकाल लेता है और ये देखकर सब चौंक जाते हैं। तैंग शैंग ने अभी तक अपनी सोल बोन छुपा कर रखी थी और वो इसी मौके का इंतजार कर रहा था। सामने वाली टीम भी डरने लगती है क्योंकि तैंग शैंग सोल बोन का यूज करके उन पर भारी पड़ सकता है। लेकिन अब फिर वॉरियर्स तैंग शैंग से लड़ने आगे आते हैं और वो अपने ब्लेड्स का यूज करके तैंग शैंग पर अटैक करते हैं और तैंग शैंग भी अपने फुल पोटेंशियल का यूज करके उस पर काउंटर अटैक करता है और दोनों में आइकॉनिक लेवल की फाइट होने लगती है। अब फिर बाकी बच्चे भी वन टू वन बैटल करने लगते हैं और थोड़ी देर की बैटल के बाद अब मार्शल सोल अपनी ट्रू फॉर्म में आती है और सब के सब अपनी मार्शल सोल को बाहर निकालते हैं और श्रेक स्कूल पर हमला करते हैं। अब इस हमले को जीवू अकेले ही झेल लेती है और जीवू का बाल भी बांका नहीं होता और ये देखकर सब चौंक जाते हैं। और अब जीवू खुद आगे जाकर हमलावर से बैटल करती है और बाकी बच्चे भी फिर से फाइट कंटिन्यू करते हैं। और लंबी फाइट के बाद Shrek school martial soul hall के एक वॉरियर को बेहोश करने में कामयाब हो जाती है। श्रेक स्कूल इस फाइट में जीतती हुई नजर आ रही थी। अब मार्शल सोल को बहुत गुस्सा आ जाता है और जब सब ये देखते हैं कि इनको तैंग शैंग से ही कॉन्फिडेंस मिल रहा है तो अब वो तैंग शैंग पर अटैक करने जाते हैं और डेविल फॉक्स गुस्से में आकर अपनी मार्शल सोल उस पर छोड़ देती है और तैंग शैंग अपनी ब्लू सिल्वर प्लांट का यूज करके उससे बचने की कोशिश करता है। बीबी डोंग जो ऊपर बैठी थी वो बहुत खुश होती है क्योंकि तैंग शैंग डेविल फॉक्स की इस मार्शल सोल से नहीं बच सकता था। अब तैंग शैंग खूब घायल होता है और इस अटैक में उसकी सोल बोन कट जाती है और उसे बहुत ज्यादा दर्द हो रहा होता है। सोल बोन शरीर का ही एक अंग है और उसे ऐसा दर्द हो रहा होता है जैसे मानो किसी का हाथ कट जाए। अरलोंग तैंग शैंग के दर्द को महसूस कर पाती है और उसे बहुत दुख हो रहा होता है। ओपोनेंट टीम भी एग्जॉस्ट हो चुकी थी, लेकिन उन्हें खुशी थी कि वो तैंग शैंग को हरा पाई है। लेकिन तभी तैंग शैंग जो कि दर्द में था उसको ऑस्कर रिकवरी सॉसेज देने की कोशिश करता है, लेकिन मार्शल सोल हॉल उसे ऐसा भी नहीं करने देती। अब तैंग शैंग दर्द से कराहता हुआ कहता है कि हम नहीं हार सकते और वो फिर से अब फाइटिंग पोजीशन में आ जाता है। ओपोनेंट टीम उसे देखकर हंसती है और कहती है कि आखिर अब तुम क्या कर सकते हो, जिस पर तैंग शैंग अब उन्हें अपनी ट्रू पावर दिखाता है और जो उसकी सोल बोन कटी थी वो उसको कंट्रोल करके हवा में उड़ाता है और उन्हें ब्लेड्स की तरह यूज करके मार्शल सोल हॉल पर फेंकता है। उसकी ये सोल बोन इतनी ताकतवर थी कि वो सभी ओपोनेंट टीम्स को जाकर उनको घाव दे देती है, जिसके बाद उसके अंदर का पॉइजन उनमें फैलने लगता है और धीरे-धीरे वो बेहोश होने लगते हैं।
सभी बहुत शौक होते हैं क्योंकि मार्शल सोल हॉल के ज्यादातर वॉरियर्स अब बेहोशी की हालत में थे। अब रिंग के अंदर तांग शान ने एकदम सारे जज्बात बदल दिए थे और ये देखकर सभी बहुत शौक होते हैं क्योंकि मार्शल सोल हॉल के ज्यादातर वॉरियर्स अब बेहोशी की हालत में आ रहे थे और फाइनली तांग शांग भी दर्द से कराता हुआ बेहोश हो जाता है। अब ऑस्कर फिर से उसे सॉसेज देने जाता है और मिस्टर दाई और कैट गर्ल बाकी ओपोनेंट मेंबर्स को संभालते हैं और अब फाइनली मार्शल सोल हॉल का एक बंदा बचता है जो अभी भी लड़ने के काबिल था, लेकिन पॉइजन मास्टर बीबी डोंग से सरकास्टिकली कहता है कि अगर अब तुमने मैच बंद नहीं किया तो तुम्हारे बाद आने वाली जनरेशन में सिर्फ एक अकेला ही योद्धा जिंदा बचेगा, क्योंकि तांग शैंग का जहर सिर्फ तांग शैंग ही बाहर निकाल सकता है। अब ये सुनकर बीबी डोंग हार मान लेती है और श्रेक स्कूल फाइनली जीत जाता है और ये देखकर सब श्रेक स्कूल की वाह वाह करने लगते हैं। निंग रोंग रोंग के फादर अब वहाँ अपनी मार्शल सोल का यूज करके सभी वॉरियर्स की स्ट्रेंथ और रिकवर स्पीड बढ़ा देते हैं और अब ग्रैंड मास्टर और बाकी सब तांग शैंग के पास आकर उसे जगाने की कोशिश करते हैं। डीन तांग शैंग को होश में लाता है और तांग शैंग को सही सलामत देख सब बहुत खुश होते हैं। और फिर बीबी डोंग वहाँ आती है और तांग शैंग से अपने वॉरियर्स को सही करने को कहती है, जिस पर तांग शैंग ओपोनेंट टीम के पास जाकर उनका जहर निकालता है और फिर यही एपिसोड खत्म हो जाता है।